Hey guys, welcome to my channel that is Get It Clear. Guys, आपके एचपी में latest Vacancies अवेलेबल है गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में, तो आइए हम जल्दी से जान लेते हैं कि ये वैकेंसी कौन से डिपार्टमेंट में रहने वाली है, उसके लिए आपको कैसे आवेदन करना है। गाइस, हम यहाँ पर देखें तो आपकी जो वैकेंसी है वो आपकी अवेलेबल रहने वाली है हायर एजुकेशन में। दोस्तों, तो उन्होंने बोल के रखा है कि department of higher education Himachal Pradesh आपकी दो पोस्टें भरने जा रहा है आपकी जो आईटी की कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के ऊपर, एंड दो बैकलॉग पोस्ट जो है वो Clerk की है, ये भी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर है और ये रिजर्व रखी गई है पर्सन विद डिसेबिलिटीज के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर देखें तो पोस्टों का नाम तो मैंने बता दिया आपके पास JOA IT की है, कैटेगरी जिसके लिए रिजर्व है वो है हेयरिंग इम्पेयर्ड के लिए दो पोस्टें हैं, Clerk की है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के ऊपर हेयरिंग इम्पेयर्ड के लिए और ये भी दो पोस्टें हैं। दोस्तों मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की यहाँ पर बात करें JOA IT के लिए तो उन्होंने बोल के रखा है कि आप प्लस टू पास होने चाहिए किसी भी recognised board of school education slash university से। और दोस्तों मैट्रिकुलेशन है अगर आप किसी भी recognised board of school education से, और विद, विद भी गाइस साथ one and slash two year diploma certificate है अगर आपके पास इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी में, जैसे आईटी में आपको पता है, and, and information technology enable sectors में as notified by director general of employment and training government of India from time to time. दोस्तों अगर थ्री ईयर डिप्लोमा अगर आपका कंप्यूटर इंजीनियरिंग में है स्लैश कंप्यूटर साइंस में है, आईटी में है, from a polytechnic as approved by All India Council of Technical Education, तब भी आप क्या हैं एलिजिबल हैं इस, अ, पोस्ट पे अप्लाई करने के लिए। दोस्तों यहाँ पर आपकी कंप्यूटर की जो टाइपिंग स्पीड है वो थर्टी वर्ड्स पर मिनट मांगी गई है इंग्लिश में और पच्चीस वर्ड पर मिनट आपको टाइप करने होंगे हिंदी में। अब बात करते हैं हम क्लरिकल की, तो क्लरिकल के लिए जो मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रखी गई है वो है प्लस टू आप पास होने चाहिए किसी भी recognised board of school education slash university से। और दोस्तों यहाँ पर आपको जो है वो thirty word per minute typing speed चाहिए इंग्लिश में और पच्चीस word per minute typing speed चाहिए आपको हिंदी में। एज जो है आपका जो एज का क्राइटेरिया रखा गया है दोनों पोस्टों की मैं यहाँ पर बात कर रही हूँ, तो अठारह वर्ष से लेके पैंतालीस वर्ष के बीच में आपकी एज यहाँ पर होनी चाहिए। अब जितने भी एलिजिबल कैंडिडेट हैं, एलिजिबल कैंडिडेट वो हुए गाइस जो इनकी आप एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को फुलफिल कर रहे हैं। अगर आप यहाँ पर जिस कैटेगरी के लिए वैकेंसी निकले उसके लिए इसमें आप फॉल करते हैं तो आप ज़रूर अप्लाई कीजिए। तो उन्होंने क्या करना है, अप्लाई करना है to director higher educational Himachal Pradesh Lal Pani Shimla one seven one zero zero one पर। तो दोस्तों ये आपका पोस्टल एड्रेस यहाँ पर उन्होंने मेंशन किया हुआ है।
आपको क्या करना है, जो आपकी ए फोर साइज की शीट होती है, जो प्लेन पेपर होता है, उसके ऊपर आपको अपना बायोडेटा मेंशन करना होगा। गाइस तो जैसे कि आपको पता है कि बायोडेटा में आपका क्या रहता है, नाम रहता है। नाम जो है आपका दोस्तों, जो आपका मैट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेट जो रहता है उसको देख के ही आपने भरना है। यहाँ पर उन्होंने बोला हुआ है आपके पिताजी का नाम आएगा, आपका परमानेंट एड्रेस आएगा। दोस्तों परमानेंट एड्रेस आपका वो एड्रेस होता है जो आपके बोनाफाइड के ऊपर होता है। कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस में भी आप अपना एड्रेस मेंशन कर सकते हैं, जहाँ पर अगर कहीं आप जॉब कर रहे हैं या आप कहीं पढ़ रहे हैं तो वो भी आप वहाँ मेंशन कर सकते हैं। दोस्तों आप वहाँ पर अपना मोबाइल नंबर भी लिख सकते हैं, ठीक है गाइस। तो वो भी आपको पता है कितने ज़रूरी होता है, डेट ऑफ बर्थ भी आपकी कितनी ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो ये सारी की सारी बेसिक डिटेल्स होती हैं जो आपको हमेशा लिखनी चाहिए। यहाँ पर बोला है कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, तो गाइस एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की हम यहाँ पर देखें तो जैसे कि आपको पता है कि आपको टेंथ के बारे में लिखना पड़ेगा कि आपने टेंथ की है, एचपी बोर्ड से की है, आपने आपका ईयर ऑफ पासिंग ये रहा है, आपके इतने परसेंट मार्क्स आए हैं, जैसे सेवेंटी परसेंट आए हैं वो लिखिए, और आपने सब्जेक्ट्स कौन-कौन से पढ़ के रखे हैं। प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन कोई की है, जैसे बीटेक की है कोई भी आपने, ठीक है, तो उसके बारे में भी आप लिख सकते हैं। तो वो भी आप लिख रही कि मैंने बीटेक की है, कहाँ से की है, एचपीयू से की है, आप 2000 कितने के पास आउट हैं, 9 के 10 के, उसके बारे में लिखिए, कौन से आपने इसमें की है, सिविल इंजीनियरिंग आईटी में की है, जिसमें भी की है वो भी आप लिख सकते हैं अगर है आपके पास। डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट गाइज आपको लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और वो अटेस्टेड, ठीक है गाइज, तो उस चीज़ का भी आपने ध्यान रखना है कि डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट के बारे में भी आपने वहाँ पर मेंशन करना है, और हो सके तो अपने जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनको सेल्फ अटेस्टेड करके आपने उनको भेज देना, ठीक है guys. Category to which belong, जिस कैटेगरी से आप बिलोंग कर रहे हैं वो भी आपने वहाँ पर लिखना है। हिमाचली बोनोफाइड आपका गाइस सर्टिफिकेट एक्सेट्रा। जो फोटोज कॉपीज हैं गाइस आपके जितने भी रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स आपके रहते हैं, चाहे आपके क्वालिफिकेशन से रिलेटेड हैं, एज से रिलेटेड हैं, आपके आपके डिसेबिलिटी से रिलेटेड हैं, वो सारे के सारे आपके हिमाचली बोनोफाइड हो गया, ये सारे के सारे आपको वहाँ पर अटैच करना ज़रूरी है, वो उन्होंने बोला हुआ है, और वो सेल्फ अटेस्टेड होने चाहिए दोस्तों। तो वो आपने सारे के सारे एप्लीकेशन फॉर्म के साथ लगाने हैं। जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो रीच होना चाहिए कहाँ पर guys, directorate of higher education में, जो आपका डायरेक्टरेट है हायर एजुकेशन का, वहाँ पर रीच होना चाहिए। इसकी अंतिम तारीख जो है वो है चार छः दो हज़ार बाईस। जो इनकम्प्लीट और वो जो वेग आपका एप्लीकेशन होगा, मतलब जहाँ पर वो चीज़ें क्लियर नहीं लिखी होंगी आपने, तो उसको क्या कर किया जाएगा, वहाँ पर एंटरटेन नहीं किया जाएगा। हाउएवर रिलैक्सेशन जो है वो अपर एज की दी जाती है, जैसे कि आपको पता है जो भी एचपी गवर्नमेंट के रूल हैं।
Dates for verification of document और टाइप टेस्ट जो होगा एलिजिबल कैंडिडेट्स के लिए वो सेपरेटली बताया जाएगा। एप्लीकेंट क्या कर सकता है, कांटेक्ट कर सकता है खुद वहाँ जाकर भी और टेलीफोनिकली भी। तो यहाँ पर उन्होंने अपना जो नंबर है वो भी मेंशन कर दिया है। तो यहाँ आप क्या कर सकते हो, अप्लाई यहाँ से आप उनको कॉल करके देख सकते हो। ठीक है गाइस कि हाँ कि चीज़ों को पूछ सकते हो कि हाँ क्या क्या चीज़ें सर और लगानी ज़रूरी है या कोई चीज़ आपने क्लियर करनी है तो वहाँ पर आप कॉल करके पूछ सकते हैं। नोट में गाइस यहाँ पर बोल के रखा है कि applicants less than forty percent disabled are not eligible for said post. तो दोस्तों इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है, आपने अपना डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट देख लेना है, परसेंटेज का यहाँ पर अच्छा खासा इन्होंने नोट में मेंशन किया हुआ है। बी में देखेंगे कि applicant applying to the post of JOIT and clerk. ठीक है गाइस, अगर आप दोनों के लिए एलिजिबल हैं JOIT और Clerk के लिए तो that is to both post should apply separately to each post. तो मतलब आपने ऐसा नहीं करना है कि यहाँ पर लिख देना है कि आप Clerk और JOIT के लिए एक साथ अप्लाई करना है। आपने पहले एक पूरा का पूरा फॉर्म JOIT का भरना है, फिर दूसरे फॉर्म के ऊपर आपने लिखना है पोस्ट अप्लाइड फॉर, फिर Clerk के लिए आपने अप्लाई करना है, वहां पर अलग से सारी की सारी डिटेल वहां पर मेंशन करनी है। एक ही फॉर्म पे आपने दोनों चीजें दोनों पोस्टों के लिए नहीं अप्लाई करना है दोस्तों। ठीक है, इस पोस्टल एड्रेस मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है, उस एड्रेस पे आपने इसको क्या कर देना है, पोस्ट कर देना है, चाहे रजिस्टर पोस्ट से चाहे आपने स्पीड पोस्ट से करना है गाइस। और इसके रिगार्डिंग कोई और आपको रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी तो फ़ोन नंबर मैंने ऑलरेडी आपके साथ मेंशन कर दिया है, आप फ़ोन करके वहाँ पर उनको पूछ सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा हो तो GETITCLEAR channel को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, have a good day and all the best.